हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किसी पर किसी भी प्रकार का अगर इस टाइप का अगर कोई भी प्रश्न हो तो उसके हर का हम लोग परिमेयकरण कैसे करते हैं, ठीक है। मतलब कि परिमेयकरण का सारा प्रोसेस एकदम से छोटा से छोटे प्रश्न को लेकर के और बड़े से बड़े सभी प्रश्नों का बताऊंगा कि परिमेयकरण हम लोग कैसे करते हैं, ठीक है। बहुत आसान है, बस इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर हमारा प्रश्न है कि एक बटे में दो प्लस में रूट का तीन, ये हमारा प्रश्न है, ठीक है। तो हमेशा एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि यहाँ पर अगर आपके पास प्लस दिख रहा है तो सेम इसके अपोजिट चिन्ह से हमें क्या करना पड़ेगा, ऊपर नीचे गुणा कर देना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए दो दो लिखेंगे, प्लस है, हमने अपोजिट चिन्ह बताया, माइनस कर लेंगे और यहाँ पर आपको इस तरीके से कर देना है। फिर सेम यही चीज़ नीचे भी दो माइनस का अंडर रूट में तीन, ये इस तरीके से। अब सिंपल आप इसको इसमें गुणा कर दीजिए, तो जब आप एक से गुणा करेंगे तो ये आपका सेम उतना ही रह जाएगा, दो माइनस का आपका रूट का तीन हो जाएगा। अब नीचे क्या हो जाएगा, तो नीचे आपका कुछ इस तरीके से हो जाएगा कि दो प्लस में आपका रूट का तीन और फिर दो माइनस में आपका रूट का तीन, ठीक है। अब देखिए अगर आपको फॉर्मूला पता है तो इस चीज़ को आप इजीली आप लिख देंगे। किस तरीके से आप लिख देंगे कि दो माइनस का रूट का तीन, अगर फॉर्मूला पता है, फॉर्मूला देखिए मैं आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ। देखिए फॉर्मूला आपका होता है कि अगर ए प्लस का बी अगर कोई है और दूसरे ब्रैकेट में कि ए माइनस का बी, तो इसको हम लिख सकते हैं ए का स्क्वायर माइनस का बी का स्क्वायर, ये हमारा होता है फॉर्मूला, ठीक है ना। इस तरीके से हम लिख सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या है, मान लीजिए ये वाला ए है प्लस का ये मान लीजिए बी है, तो ए प्लस बी और ए माइनस का बी, ठीक है। तो ये ये दोनों ब्रैकेट हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल है, तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ए का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर, तो यहाँ पर हम दो का स्क्वायर कर देंगे, माइनस है तो माइनस लगा देंगे, बी का स्क्वायर मतलब कि अंडर रूट तीन का स्क्वायर, अंडर रूट तीन का स्क्वायर, ये चीज़, ठीक है। अब इसके बाद से क्या कर देंगे कि यहाँ पर हमारे पास क्या है, दो माइनस का रूट का तीन, अब नीचे क्या हो जाएगा दो दूना चार, तो यहाँ पर हम चार लिख देंगे। अब देखिए यहाँ पर कभी भी रूट में ये चीज़ हो, कोई भी संख्या का रूट में हो और इनके ऊपर अगर घात लगा हो तो इस घात की वजह से ये वाला आपका ख़त्म हो जाता है, केवल बचेगा तीन। यहाँ पर माइनस है तो माइनस का तीन, चार में से तीन जाएगा, नीचे बचेगा एक, मतलब का आपका दो माइनस का रूट तीन और नीचे बचा एक, तो एक का यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो आपका जो आंसर है वो आ जाएगा दो माइनस का रूट का तीन।
ये चीज़ आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ और कि अगर आपको लग रहा है कि ये वाला फॉर्मूला पता नहीं सही है या फिर ये चीज़ गलत तो नहीं है, तो हम क्या करते हैं कि इसका इसमें गुणा करके हम आपको दिखा दे रहे हैं कि ये वाला इतना आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है, ठीक है। तो देखिए इसका जब गुणा इसमें करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, यहाँ पर कर देना है, ठीक है। दो का गुणा जब इसके साथ करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। दो का गुणा इसके साथ चार हो गया, माइनस है। अब दो का गुणा इसके साथ करेंगे तो माइनस का दो रूट तीन हो जाएगा, ठीक है। दो का गुणा इसके साथ, दो का गुणा इसके साथ हो गया, माइनस लगा था माइनस लगा दिया। अब तीन का गुणा इसके साथ करेंगे तो प्लस है, तो प्लस का दो रूट तीन, दो रूट तीन। फिर इसका गुणा इसके साथ करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ प्लस है यहाँ पर माइनस है तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। प्लस माइनस का गुणा माइनस होता है, माइनस में रूट तीन गुणे रूट तीन, इसी तरीके से हो जाएगा, ठीक है। ये प्लस में ये माइनस में, तो इससे आपका ये कट जाएगा, तो क्या बचा, चार बचा। अब यहाँ पर माइनस, अब अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट तीन कितना होता है, अंडर रूट तीन और अंडर रूट जब सेम चीज़ का गुणा आपस में हो रहा हो तो हम क्या करते हैं, रूट को हटा देते हैं, बस केवल एक बार इस तरीके से तीन लिख दिया जाता है, ये इसका नियम होता है, ठीक है। अब क्यों होता है इसको हम किसी और वीडियो में, चलिए मैं आपको थोड़ा सा हिंट देता हूँ। इस रूट का मतलब होता है तीन के घात में एक बटा दो। अब इस रूट का मतलब होता है तीन के घात में एक बटा दो, ठीक है, और गुणा में घातें जुड़ जाती हैं। एक बटा दो का क्या मतलब होता है, आधा आधा, और आधा आधा एक हो जाता है, तो तीन के घात में एक, तो मतलब क्या हुआ, तीनों तो हुआ ना, यही चीज़ है, ठीक है, और कुछ नहीं है। तो ये आपका हो जाएगा एक, बस। देखिए यहाँ पर नीचे एक आया था ना, यहाँ पर देखिए चार माइनस तीन, चार माइनस तीन, यहाँ एक आया था, यहाँ एक आया था, बस ये आपका आंसर हो गया। ये चीज़ होता है, ठीक है। हमने एकदम से छोटा छोटा हर चीज़ को डीपली समझा दिया है, ठीक है। उम्मीद है कि ये वाला चीज़ आपको ईजिली समझ में आ गया। और एक और टाइप देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास एक क्वेश्चन है कि पाँच बटे में अंडर रूट तीन और अंडर रूट पाँच, ठीक है। अब देखिए दोनों यहाँ पर रूट में ही है और ऊपर एक पाँच भी है, तब कैसे करेंगे, तो देखिए सबसे पहले तो आपको पाँच बटे में अंडर रूट तीन माइनस का अंडर रूट में पाँच, इस तरीके से कर लेना है। अब सेम इसके अपोजिट चिन्ह से, ठीक है, तो अंडर रूट में तीन प्लस में अंडर रूट में पाँच, यही चीज़ अपोजिट चिन्ह है ना, उल्टा, तो अंडर रूट में तीन प्लस का अंडर रूट में पाँच। अब इसका इसमें गुणा कर देंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा, पाँच अंडर रूट में तीन, फिर इसी का गुणा इसमें कर देंगे तो प्लस में पाँच अंडर रूट में पाँच हो गया ना। अब नीचे क्या हो जाएगा, अंडर रूट में तीन माइनस का अंडर रूट में पाँच, ये हो गया। अब ये वाला अंडर रूट में पाँच, सॉरी अंडर रूट तीन है ना, अंडर रूट में तीन प्लस का अंडर रूट में पाँच, ये चीज़ हो गई, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये फॉर्मूला बन जा रहा है A plus B A minus B, ठीक है। अब देखिए उससे कोई मतलब नहीं है कि ये माइनस वाला इधर है प्लस वाला इधर है, इसमें माइनस वाला इधर है प्लस वाला इधर है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। गुणा में इधर उधर हो चलता है। तो ये वाला आपका कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, तो पहले ऊपर वाला पाँच अंडर रूट तीन प्लस में पाँच अंडर रूट में पाँच, ठीक है। और इसके बाद से नीचे वाला क्या हो जाएगा, ये आपका ए का स्क्वायर और ए का स्क्वायर और बी का स्क्वायर, तो ए ये है बी ये है, तो ए का स्क्वायर मतलब कि अंडर रूट तीन का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर मतलब कि अंडर रूट पाँच का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए ये चीज़ यहाँ पर गुणा करके लिखे या ना लिखे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अब चाहें तो हम इस तरीके से पाँच को कॉमन लेकर के इस तरीके से भी लिख सकते हैं, थोड़ा सही रहेगा। पाँच को कॉमन ले लिए तो अंडर रूट तीन प्लस में अंडर रूट में पाँच, और नीचे अब कितना हो जाएगा, इसकी वजह से ये कट गया, इसकी वजह से ये कट गया, तो तीन और माइनस का पाँच बचा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा पाँच अंडर रूट में तीन प्लस में आपका हो जाएगा अंडर रूट में पाँच, और बटे में तीन घटेगा पाँच में से तो माइनस का आपका हो जाएगा दो, ठीक है। तो इसको लिखने का सही तरीका होता है कि ये वाला माइनस यहाँ नहीं यहाँ पर लगा देते हैं, ठीक है, ऐसे कि पाँच अंडर रूट में तीन प्लस में अंडर रूट में पाँच, अब माइनस यहाँ पर लगा देंगे और यहाँ पर दो लिख देंगे, ये आपका होता है तरीका, ठीक है। इस तरीके से करते हैं, या फिर आप ऐसा भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप ऐसे लिखें माइनस का ये पाँच है तो इसको हम यहाँ लिख लिए, ये बटे में दो है तो यहाँ पर हम लिख लिए, ठीक है। और उसके बाद से यहाँ पर इस तरीके से लिख दिया अंडर रूट में तीन प्लस में अंडर रूट में पाँच, ठीक है। तो लिखने का सारा तरीका हमने बता दिया कि आप किस किस तरीके से लिख सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है, ये चीज़ होता है। चलिए एक और क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन नंबर तीसरा, ठीक है। तो इसमें भी आपको परिमेयकरण करना है, तो सेम वही वाला प्रोसेस, चलिए फटाफट कर लेते हैं। एक बटे में आपका हो जाएगा सात प्लस में अंडर रूट तीन, सॉरी तीन अंडर रूट में दो है, अब गुणे में सात माइनस में तीन अंडर रूट में दो, अपोजिट चिन्ह से सात माइनस में तीन अंडर रूट दो। अब इसका इसमें गुणा करेंगे तो इतना ही रह जाएगा, सात माइनस में तीन अंडर रूट में दो, और नीचे क्या हो जाएगा सात प्लस में तीन अंडर रूट दो, और सात प्ल माइनस है तो माइनस का तीन अंडर रूट में दो, ठीक है। इस पर हम फॉर्मूला लगा सकते हैं ए प्लस बी और ए माइनस बी वाला, ये वाला, ठीक है, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, तो ये आपका हो जाएगा, ऊपर वाला तो ऐसे ही रहेगा कि सात माइनस में तीन अंडर रूट का दो, और नीचे वाला क्या हो जाएगा सात ए का स्क्वायर मतलब सात का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर मतलब कि तीन अंडर रूट में दो का स्क्वायर, ये चीज़, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे लिखेंगे, पहले तो ये सात माइनस में तीन अंडर रूट में दो, ये चीज़ लिख दिए। अब सात का स्क्वायर ये तो आपको पता ही है कि उनचास हो जाएगा, माइनस में अब ये कितना हो जाएगा, देखिए ये तीन क्या है, रूट से बाहर है, तो तीन का स्क्वायर का मतलब होता है नौ, ठीक है, गुणे में इसका, अब इसकी वजह से ये कट जाएगा, बचेगा दो, तो यहाँ पर हो जाएगा दो, तो ये आपका कितना हो जाएगा सात माइनस का तीन अंडर रूट में दो, और नीचे कितना हो जाएगा उनचास माइनस का आपका हो जाएगा अट्ठारह। तो ये आपका फाइनल आंसर तीन माइनस का तीन अंडर रूट में दो, अब ये वाला घटेगा तो एक हो जाएगा, फिर इसमें से तीन, ये आपको हो जाएगा सिंपल सा आंसर, ठीक है दोस्तों। कि तो बस इस video में इतना ही। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये सारा चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और एक क्वेश्चन आप स्वयं करके ये वाला देखिए, चौथा नंबर क्वेश्चन की एक बटा में अंडर रूट दो, इसका आप परिमेयकरण स्वयं करिए और देखिए आंसर कितना आ रहा है, ठीक है। आंसर जरूर कमेंट करिएगा। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह के एक नए टॉपिक के साथ। तो video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।